नसकर दोस्तों आप देख रहे हैं बिकेटिनी जारखंड और मैं पपुए दोबारती आज हम बात करने वाले हैं तिरकु ट्रोपवे को ले करके जब से हाथसा हुआ तब ही से लोग इंतजार कर रहे हैं कि तिरकु ट्रोपवे दोबारा कब से चालू होगा और इसको लेकर के जारखंड के अलबसंख्या कल्यान खेलकुद और परेटन विभाग के मंतरी हफिजुल हसन ने बड़ा बयान दिया है उन्होंने साफ किया है कि कब तक चालू होगा और इसमें कौन-कौन से विभाग थे किसके किसके द्वारा इसकी जांच की गई और जांच रिपोर्ट में क्या कुछ है ये तमाम चीजों को ले करके उन्होंने साफ किया है और उन्होंने ये भी बताया है कि किस प्रकार से जल्दिबाजी में कोई भी काम करने से कितना बड़ा हाथसा होता है इसको ले करके भी उन्होंने कहा है आपको बता दे कि 10 अपरेल 2022 को तिर्कूट में राम नमी के दिन एक बड़ा हाथ सा हुआ था तिर्कूट रोपवे का जो साफ्ट है वो टूटने के कारण से रोप में जो लोग बैठे थे वो सभी फस गये थे करीब तीरपन लोग फसे थे और तीन लोगों की मिर्त्यू भी किया जिसमें कई आये साधिकारी सामिल थे और वो लोग रांची से चलके देवघर आये और यहां पर वो लोग खूद पैदल चड़ करके उपर चड़े करीब 15 सब फीट उचाई पर वो लोग पैदल चड़े और वहां पर बारिकी से उसका जांच किया उसके बाद अब जो है इसका रास्ता साफ हुआ है और किस प्रकार से नए सीरे से रोफवे फिर से चालू होगा और मंत्री ने क्या कुछ कहा है कि जल्दी बाजी में अगर कोई क काम किया जाता तो किस प्रकार से हाथसा हुआ उन्होंने गुजरात के मौरवी का उधारन देते हुए बताया कि वहां पर एक पूल टूटा था और बड़ा हाथसा हुआ था उस पूल को भी जल्दी बाजी में चालू किया गया था एक कंपनी जो ब्लेक लिस्टेट है उस लिए हम लोग बहुत ही गहन चिंतन के बाद और बहुत ही बारिकी से उस चीज को समझते हुए नए सिरे से उसे चालू करेंगे तो मंत्री ने क्या कुछ कहा है ये उससे सुनते हैं देखिया उसका टेकनिकल टीम दो तीम को हम लोग भेजे थे सेंट्रल का टीम था बेया सिंद्री का टीम था और एक प्राइसरकर का टीम तीनों जा करके वहां सर्वे किया है उसका जो लास्ट पॉइंट है जहां लास्ट टॉली जो उठता है जो उसका जो एकाएक 90 डिग्री है जैसे कि सब बोल रहे हैं तो वहां एक पिलर देना है या नया टेकनिक से कुछ कर करना है कि आगे फिर हाथसा नहीं हो क्या क्यों एक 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 उहां लोड पड़ जाने से जिसके चलते वह पूली तूटा और रासागिरा जो इतना बड़ा हाथसा हुआ तो इसमें लगे हुए हैं बहुत जल्दी वह रिपोर्ट आ जागा और इसको चलू करेंगा दूसी ब तो इसके लिए भी नया टेक्निक से जो भी अब दिरिज बनेगा थोड़ा उससे जो विभाग है चिंतित है कि किस तरह हम लोग बनाएं जो कुछ नहीं हो सुरुच्छित रहें और इसमें भी बहुत जल्द से जल्द काम चालू हो जाएगा प्रिकुट में उसका नया डिजाइन तरद तयार होगा उसमें एक जो उचाई है जो एक आएग जो चड़ाई पड़ जाता है उसको कम करने का उपाए टेक्निकल टीम सोच रही कि कैसे उसको बनाएं जो हाथसा नहीं हो झाल